सालों पहले जब सुमी दास ने जरूरतमंद बच्चों के लिए school खोला तो लोगों ने कहा, ये तो हिजड़ों का school है, यहाँ क्या पढ़ाई होगी। लेकिन लोगों की ऐसी बातें सुनने के बाद सुमी दास पीछे नहीं हटी, क्योंकि वह जानती थी, बदलाव सिर्फ शिक्षा के दम पर ही आ सकता है। जैसा कि उनके जीवन में हुआ था। चौदह साल की उम्र में सुमी को अपना घर छोड़ना पड़ा था क्योंकि वह एक किन्नर थी। घर से निकलने के बाद कोलकाता का न्यू जलपाईगुड़ी स्टेशन उनका घर बन गया था। पेट भरने के लिए उन्होंने सेक्स वर्कर का काम भी किया, लेकिन transgender के लिए काम करने वाली एक संस्था की मदद से उन्हें फिर से पढ़ने का मौका मिला और यहीं से आया उनके जीवन में बदलाव। जिसके बाद सुमी ने transgender के लिए दूसरे रोजगार के अवसर खोजना शुरू किया और मैत्री संजोग नाम से सोसाइटी भी बनाई। लेकिन जल्द ही वह समझ गई कि समाज में बदलाव लाने के लिए गरीब बच्चों को शिक्षित करना जरूरी है। इसी मकसद से शुरू हुआ उनका school मैत्री संजोग गुरुकुल। उनका उद्देश्य है कि ये बच्चे बड़े होकर अच्छे कॉलेज में पढ़े, बड़े अधिकारी बने और एक दिन गर्व से कहें कि उन लोगों ने transgender community के हाथों से खाना खाया या उनके साथ ही वह बड़े हुए हैं। इस तरह से transgender समुदाय को समाज में एक सामान्य नज़रों से देखा जाएगा, उनके आसपास होने लोगों अजीब नहीं लगेगा। आज सुमी और दूसरे transgender मिलकर इस गुरुकुल में उनतीस गरीब बच्चों को शिक्षा के साथ फ्री भोजन, खेल कूद और संगीत सिखाने का काम कर रहे हैं।